Hello everyone, welcome to PhD Jobs and Admissions. This is Ankitah, Sudh and students. आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ Research Methodology का Quick Revision Series for our upcoming JMI University. तो आप सभी को पता होना चाहिए कि JMI University ने अपने Official Notification में ये बता दिया है कि कब PhD Entrance Exam होने वाला है. So finally, ये exam 27th में को होने वाला है and आप लोगों के Admit Card जो है वो 19th में को Release कर दिये जाएंगे. तो अभी आप लोगों के पास लगभग 10 दिन बाकी है. So इन 10 दिनों में भी आप लोग PhD Entrance Exam को Easily Qualify कर सकते हो अगर आप हमारे ये Quick Revision Series को अच्छे से Follow करते हो. So इस Complete Series में मैं आप लोगों के लिए कुछ ऐसे Important Questions लेकर आई हूँ जो कि exam में As It Is भी पूछे जा सकते हैं. And हर एक चीज को मैं Real Life Example के साथ आप लोगों को समझाऊंगी so that आप लोग exam के टाइम पर Easily हर एक चीज को Recall कर सको. तो चलिए शुरू करते हैं. So students इसी तरह के PhD Entrance Exam के लिए आप सभी को पता होना चाहिए कि हमें हमारे Paper Pattern को दो sections में Divide किया जाता है. पहला होता है Paper 1 और दूसरा होता है Paper 2. Paper 2 होता है Subject Centric Paper या फिर सको Section B और Section A भी बोला जाता है. Section A जो होता है ये होता है हमारा Common Paper जिसमें की Research Methodology से Questions पूछे जाते हैं. So Research Methodology का बहुत Higher Weightage होता है. अगर आप लोग सिरफ और सिरफ Research Methodology को भी अच्छे से बढ़के जाते हो तो भी मैं आपको Guarantee देती हूँ कि आप किसी भी उनिवर्सिटी के PhD प्रोग्राम को Easily Qualify कर सकते हो और PhD में Admission ले सकते हो. So अभी क्योंकि सिरफ 10 दिन बागी हैं, so Research Methodology का Quick Revision Package में आप सभी के लिए लेकर आई हूँ. इसमें हम आपको देते हैं Full Syllabus Short Notes. ये Notes आपके Final Preparation में आपकी बहुत हेल्प करेंगे. इन Notes में हम लोगोंने ऐसे ट्रिक्स बताए हैं कि आप लोग अगर एक बार बढ़ लेते हो तो भी एक्जाम आप क्वालिफाई कर सकते हो. साथ ही हम आपके लिए लेकर आए हैं 10 Full Syllabus Mock Test यानि कि Research Methodology की जितने भी टॉपिक्स हैं. सभी पर Separate Mock Test हम आपको प्रोवाइड कराते हैं. ये Mock Test आपकी Final Revision में आपकी बहुत हेल्प करेंगे. साथ ही हम आपको देते हैं 1500 PLUS MCQs Revision PDF. सो ये 1500 PLUS MCQs में जो है Most Important, Most Repeated and Most Expected Questions को कवर किया गया है. और आपको बता दूँ कि हमारे बहुत से प्रीवेस बाच के स्टुडेंट्स का ये हमें फीडबैक आया है. कि हमारे इसी कंटेंट से उनके PhD entrance exam में बहुत से questions as it is पूछे गये थे. और इनहीं questions की बज़ा से उन लोगों ने अपना exam qualify किया था and वो अपना PhD का dream आप पूरा कर रहे हैं. So students, इस course को आप लोग जल्दी से access कर लीजिए and ये MCQs Revision PDF जो है, ये ना सिरफ आपके entrance test में ही वलकि interview process में भी आपकी बहुत help करेगी. जल्दी से इस course को access कर लीजिए, इसके लिए आपको screen पर देगे, number पर WhatsApp के through contact करना होगा. ठीक है, यहाँ पर आप लोग number देख सकते हो and इस complete course की fee है सिरफ 5 double line. तो जल्दी से इस course को access कर लीजिए. तो चलिए शुरू करते हैं. आज का हमारा पहला question है, exposed facto research means. तो यह बहुत important research का एक type है. मैंने आप लोगों को बहुत बार बताया है कि types of research से हमेशा 4 to 5 questions पूछे जाते हैं. वो भी direct definition वाले questions होते हैं. ठीक है? So exposed facto research का क्या मतलब होता है? The research is carried out after the incident. यानि कि कोई घटना हो गई है, कोई problem में हम फस चुके हैं, उसके बाद हम उसके बारे में research करेंगे. दूसरा statement में बोला गया है, the research is carried out prior to the incident. यानि कि कोई घटना भी होने वाली है, हमें पता है कि ये घटना कुछ होने वाली है, ये problem में हम लोग फसने वाले हैं, उससे पहले ही ये research किया जाता है. दीसरा option बोलता है, the research is carried out along with the happening of the incident. यानि कि उस घटना के घटित होने के साथ साथ ही इस research को अनुसंधान को किया जाता है. लास्ट option है, the research is carried out keeping in mind the possibilities of an incident. तो ये जो भी इस घटना के possibilities हैं, जो भी संभावनाए हैं, उनको ध्यान में रखते हुए पहले से ही research किर दी जाती है. ठीके, बहुत ही easy question है, post का मतलब और pre का मतलब आई hope आप लोगों को पता होगा. pre का मतलब होता है पहले, post का मतलब होता है बाद में. ठीके, अगर आपको ये meaning पता है तो आप लोग within a second इसका answer दे सकते थे. बाद में का मतलब है कि कोई fact हो गया है, ठीके, कोई incident हो गया है, उसके बाद हम लोग उस पे research करेंगे. That is called exposed facto research. तो बस इतनी सी बात आप लोगों ने याद रखनी है कि घटना के बाद अनुसंधान जो किया जाता है, उसको as exposed facto research बोला जाता है. Next question है, which one of the following belongs to the category of good research ethics? So, यहाँ पर कुछ options है, तो इसमें से कौन से अच्छी अनुसंधान नैतिकता की शेणी में आते हैं? पहली statement है, publishing the same paper in two research journals without telling the editor. यानि कि किसी problem का solution हमने लिया और दोनों ही books में same solution दे लिया. ठीक है, दोनों ही अपनी publications में same हमने answer वहाँ पे दे दिया. Without telling the editor. दूसरा option बोलता है, conducting a review of the literature that acknowledges the contributions of other people in the relevant field और relevant prior work. ठीक है, यानि कि अगर हम लोग किसी work पे, किसी भी field में research कर रहे हैं और हमें पता है कि इस field में पहले भी research हो चुकी है, तो हम उनके contribution को ले सकते हैं. उन्होंने जो results find out किये थे, उनको use कर सकते हैं. लेकिन हमें उनको बताना पड़ेगा कि हम आपका solution है, जो findings है, उसको use करने वाले हैं. नेक्स है, trimming outliners from a data set without discussing your reasons in a research paper. आपने शोध पत्र में अपने कारणों पर चर्चा किये बिना ही data set से out layers को trim कर देना. ठीक है? नेक्स है, including a colleague as an author on the research paper in return for a favor, even though the colleague did not make a serious contribution to the paper. यानि कि अपने जो colleague है, उनको इस चीज में include करेंगे, चाहे वो proper way में हमारी help ना कर रहे होंगे. तो यह बहुत easy question है, कि research ethics, यानि कि research की जो नैतिकताएं हैं, वो हमें बोलती है, कि जब भी हम किसी particular author की पहले के काम की, कि अगर मतब उसको use कर रहे हैं, उनकी findings को अपने काम में use करने वाले हैं, तो हमें वहाँ पिनको acknowledge करना ही चाहिए, उनका नाम mention करना ही चाहिए, कि हम इनकी help से इस काम को कर रहे हैं, ठीक है? Next question है, when academicians are called to deliver lecture or presentations to an audience on certain topics or a set of topics of educational nature, it is called? So, academicians हैं, यानि कि शिक्षा विदों में क्या होता है, अगर वो lecture दे रहे हैं, या फिर presentation दे रहे हैं एक audience को, किसी एक particular topic पे, जो कि educational topic है, तो इस तरहा का जो वहाँ पे program चल रहा है, उसको हम क्या बोलेंगे? Training program, seminar, workshop या फिर symposium, तो ये question जो है, ये बहुत ही जादा important question है, ठीक है? ये जो options हैं, ये मैं आपको explain करूँगी, यहाँ से दो question तो आप लोग पक्का लेकर चलिए कि exam में आएंगे, ही आएंगे, ठीक है, minor से differences है सब में, तो इसका तो right answer है हमारे पास option number two, that is seminar, ठीक है? तो seminar होता क्या है, सबसे पहले ये पता होना चाहिए, ठीक है? ठीक है, so seminar और workshop में difference होता है, मैं उसी के तुरू बताने की कोशिश करती हूँ, ठीक है? seminar tends to be held within one institution और university, so अगर हम लोग किसी एक university या फिर किसी एक institution में जा करके lecture देते हैं, किसी चीज़ के बारे में बताते हैं, तो वो आता है seminar की category में, ठीक है, and seminar में क्या होता है? Small groups होते हैं लोगों के, जैसे बच्चों के small groups होंगे, 50 to 100 students हो सकते हैं, मान दीजिए, ठीक है? And क्या होता है, जैसे कि 50 to 100 भी शायद मैंने जाधा बोल दिया, अगर हम लेकर चले 10 to 20 students यहाँ पे होंगे, तो वो seminar की category में आएगा, ठीक है, वहीं दूसरी तरफ क्या होता है? Seminar हमारे less formal होते हैं, कम formally structured होते हैं, then conference, ठीक है, अब बात करते हैं, यहाँ पे workshop की, ठीक होता है, एक meeting होती है, जहाँ पे लोगों का एक group होता है, जो कि किसी चीज के बारे में सीखने के लिए आये होते हैं, through intensive discussion and activities related to it, ठीक है, तो workshop में वो पूरा real life में बताते हैं, कि यह चीज कैसे कांग करेगी, ठीक है, जैसे कि मान ली जी कि मैं देखना चाहती हूँ, कि exactly cars कैसे बनती है, जैसे कार्स के engines कैसे बनते में, यह देखना चाहती हूँ, तो मैं इस तरह की workshop में हम लोगों को यह proper चीजें सिखाई जाएंगी, हम लोगों को यह हो सकता है कि कि किसी factory में, किसी इस ऐसी जगह में लिजाए जाए जाए जाए, ठीके, इसमें क्या होता है, professional organization होती को institution होता है, बस यह याद रख लीजे, किसी institution, किसी university के अंदर, थोड़े से लोगों में जो चीज होती है, थोड़े से लोगों के बीच में, जो information share की जाती है, वो seminar होता है, ठीके, next आता है symposium, तो symposium एक meeting होती है, जिसमें number of experts आते हैं, बहुत सारे experts इसमें participate करते हैं, यह different-different fields के होते हैं, और यह particular subject पर discussion करने के लिए आते हैं, and symposium में क्योंकि बहुत सारे experts हैं, तो यह होता है formal in nature, बहुत serious type की चीज़ होती है, ठीके, इसमें कोई भी practical activity नहीं होती है, बस वो किसी topic पर discussion करते हैं, so that उस चीज़ का solution उनको मिल जाए, ठीके, training होती है किसी person को सिखाना, अब जैसे मियान लीचे मैं आप लोगों को teaching training सिखा रही हूं कि की online कैसे पढ़ाना है, तो मैं आप लोगों को सामने बिठा दूँगी, एक एक चीज़ explain करूँगी, and then आपको idea हो जाएगा, ठीके, इसके साथ एक और term होती है, जिसका नाम है conference, तो यह भी बहुत important है, ठीके, so conference एक formal meeting होती है, बहुत सारे लोगों की, जिसमें उन सब का common interest होता है, सब लोग किसे discussion में participate करते हैं, ठीके, वो किसी चीज़ का conclusion निकालने के लिए वहाँ पर बैठे होते हैं, जिसे office वग्यरा होते हैं, वहाँ पर conference rooms होते हैं, conferences होती हैं, बहुत से लोग बैठ के किसी problem के बारे में solution ढूंते हैं, ठीके, so यहाँ पर आप लोगों को पता होना चाहिए, कि question में जो जैसे पूछा गया है, lecture देते हैं, presentation देते हैं, educational lecture है, तो वो seminar ही हो सकता है, next question है, identify the correct sequence of research steps, तो research करने के कुछ steps होते हैं, जो कि मैंने एक separate video इस पर बनाई है, आप लोग उसको जरूर देखिएगा, selection of topic, तो क्या होना चाहिए, सबसे पहले हमें topic select करना होगा, review of literature, यानि कि किसी ने उसके बारे में पहले से कुछ लिखा है, उसको देखना होगा, data collection, then interpretation of findings, यानि कि अपने जो findings है, उसकी व्याख्या करना, review of literature, selection of topic, data collection, interpretation of the findings, तो सबसे पहले तो मैं आप लोगों को बता दूँ कि यह वाला option हमारा गलत है, literature ही पहले कैसे देख लेंगे, हम कौन सा literature देखेंगे, दुनिया वर के literature available है, तो सबसे पहले तो हमें selection of topic करना है, तो तीनों में selection of topic, जो है first option है, topic select करने के बाद हम लोग review करते हैं literature को, ठीक है, तो यह वाला option भी हमारा यहाँ पे गलत हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे भी है review of literature, ठीक है, अब हमने पुराने literature को देख लिया कि उन्होंने क्या क्या काम किये थे इसमें, अब हम उसी के basis पे data collection का process शुरू कर देंगे, and data collection के बाद जो भी हम लोगोंने solution उस चीज का ढूंडा है, जो भी हमारी findings है, उसकी हम व्याख्या करेंगे, उसको हम interpret करेंगे, so right answer है option number one, and students मैं आपको बता दूं कि जो research steps है, आप बलोगे कि मैं इतनी बार research step के question पूछे, लेकिन हर बार options different होते हैं, चीज वही है, सरफ इसकी language थोड़ी सी change कर दी जाती है, ठीक है, next question है, a working hypothesis is, so hypothesis परिकल्पना, एक working hypothesis क्या होता है, proven hypothesis for an argument, यानि कि किसी argument पे हम जो नुमान लगा रहे थे, उसको prove कर दिया गया, तो क्या उसको हम working hypothesis बोलेंगे, दूसरा है, not required to be tested, एक ऐसा hypothesis जिसको test करने की जरूरत नहीं होती है, next है, a provisionally accepted hypothesis for further research, यानि कि आगे जो भी हम लोग research करने वाले हैं, उसके लिए इसको provisionally अभी हमने क्या किया है, स्विक्रिती दे दी है, अस्थाई रूप से उसको स्विक्रिती दे दी है, एकसेप्ट कर लिया है, या फिर hypothesis एक scientific theory होती है, so right answer है, option number three, क्योंकि working hypothesis, यानि कि जो hypothesis अभी काम कर रहा है, under महंबुल से दी कि इसको हमने बिल्कुल reject भी नहीं किया है, बिल्कुल accept भी नहीं किया है, ठीक है, वो अभी working condition में है, तो working condition में जो होता है, इसको मतलब यह होता है, and अपनी further research में इसको हम use करने वाले है, next question है, in sampling, the lottery method is used for, so lottery आप लोगोंने सुना होगा, क्या होता है, lottery के ticket लेते हैं, रेंडमली किसी का भी number select होता है, ठीक है, ऐसा तो नहीं होता है, क्या होता है, जैसे कि बाउल में बहुत सारे tokens रखे होंगे, हम किसी भी token को उठा लेंगे, किसी की किस्मत अच्छी, हम बोलते है किस्मत अच्छी है, तो lottery लगती है, ठीक है, तो यह होता है, randomization, तो right answer है, option number four, next question है, the research that aims at immediate application is, तो वो कौन से research है, जो कि immediate application पे एक focus करती है, उसका aim होता है, action, empirical, conceptual या फिर fundamental research, बहुत easy question है, अगर मेरे previous two lectures भी, ज्यादा नहीं, previous two lectures भी आपने देखे हैं, तो आप इसका अंसर दे सकते हो, ठीक है, immediately किसी problem का solution कहां पे जरूरत पढ़ती है, माली जे, school management में कोई problem होगी, hospital में कोई problem आ गई, ठीक है, इस तरह की जो problems होती है, वहाँ पे हम research, action research का use करते हैं, ठीक है, and action research के लिए, जो basic knowledge हमें होता है, वो मिलता है, fundamental research से, so right answer है, one, next question है, research ethics do not include, so do not include, कौन सी चीज़ research ethics में नहीं होती है, honesty, होती है या नहीं होती है, subjectivity, integrity, objectivity, so हमारे जो नैतिकता होती है, research में, research के जो भी rules हम लोगों को follow करने होते हैं, उसमें हमें honest रहना है, इमानदार रहना है, यारि कि जो result आया है, as it is, वही result mention करने हैं, अपनी तरफ से कुछ change नहीं करना है, ठीक है, proper subject हमें पता होना चाहिए, कि नहीं होना चाहिए, नहीं होना चाहिए, नहीं भी होगा तो भी चलेगा, ठीक है, so right answer है, option number two, next question है, a research paper, so शोध पत्र क्या होता है, it is a complete, sorry, compilation of information on a topic, so जो भी हमने किसी topic पे information को collect किया है, यह उसका compilation है, उसका संकलन है, next option है, contains original research as deemed by the author, so यह एक original research है, जिसको की एक author के द्वारा समझा गया है, contains peer reviewed original research और evaluation of research conducted by others, ठीक है, so peer reviewed होता है, peer होते हैं अपने आसपास के लोग, ठीक है, उनके द्वारा review किया गया, original research है, या फिर evaluation है किसी research का, जो कि किसी और ने conduct किया है, next thing can be published in more than one general, so यहां पर right answer है, option number three, ठीक है, next question है, the core element of dissertation are, so dissertation क्या होती है, यह सबसे पहले आप लोगों को पता होना चाहिए, उसके बाद इसके element की बात करते हैं, ठीक है, so dissertation या फिर इसको हम thesis भी बोलते हैं, यह एक long piece of academic writing होता है, जिसमें कि हम अपने original research के बारे में लिखते हैं, submit करवाते हैं, कि क्या हमने कैसे उसको submit किया, एक समझ लो कि इसका एक proper structure हम लोग यहां पर enter करते हैं, ठीक है, इसका core element होता है, option number 4 की introduction आता है, उसके बाद literature review आता है, फिर research methodology, then result, then discussion and conclusion, तो हमेशा याद रखिए, कहीं पे भी अगर कोई भी option है, आप लोगों को idea नहीं लग पा रहा, अगर सबसे पहले तो introduction ही आएगी, सरफ introduction लिखा है तो भी ठीक है, अगर सबसे last में हमेशा discussion and conclusion ही आते हैं, राइट, next है, what is a research design, so research design क्या है, a way of conducting research that is not grounded in theory, the choice between using qualitative and quantitative method, the style in which you present your research findings, जैसे कि graph यहाँ पे example दिया गया है, या फिर एक framework है, for every stage of collection and analysis of data, तो research design में हमने जो भी data collect किया है, जो भी हमने analysis किया है किसी problem के बारे में, उसका एक framework हम लोग देते हैं, हर एक stage-by-stage हम यहाँ पे काम करते हैं, so option number 4 here is the right answer, next question है, sampling cases, so sampling cases क्या होता है, sampling using a sampling frame, identifying people who are suitable for research, यानि कि अपने research के लिए, कौन से लोग suitable है, जो की उप्यूक्त है, literally the researcher's briefcase, sampling of people, newspaper, television programs, etc., so यहाँ पे हमारा right answer है, option number 4, that is, sampling में आता है, लोगों को sample करना, newspaper को, television programs, इन सभी को हम sample कर सकते हैं, ठीक है, next question है, sampling error decreases with the, यह equation मैंने previous lecture में भी add किया था, जो हमारी basic mcq series थी, तो sampling error में क्या होता है, when increase in sample size, तो जैसे जैसे हम लोग sample के size को increase करते जाते हैं, हमारे sampling का error जो है, वो कम होता जाता है, ठीक है, next है, which one of the following is a non-probability sampling, last lecture में मैं आप लोगों के लिए probability sampling का एक example लेकर आई थी, ठीक है, वहाँ पर मैंने बोला था, not a probability sampling, not, यानि कि जो probability sampling नहीं है, इसका मतलब यह है, कि वो non-probability sampling होगा, confused नहीं होना है, ठीक है, so right answer है, option number two, तो यहाँ पर मैं आज आप लोगों को एक homework देती हूँ, वो यह है, कि आपने, अब मुझे, मैंने बहुत बार यह चीज़े बता दी है, cheating आप लोग बिल्कुल भी नहीं करोगे, comment करके मुझे बताओगे, कि non-probability के कितने types होते हैं, उन सब का नाम बताओगे, and probability sampling के कितने types होते हैं, and उनका नाम बताओगे, ठीक है, तो यहाँ से भी आप लोगों को idea लग जाएगा, चार नाम, तो यहीं भी mention है, उसमें से एक है non-probability, इसका मतलब है कि बाकी के तीन क्या है, probability है, तो एक आपको probability का नाम ढूंड़ना है, बाकी के non-probability, तो जल्दी से इसका answer आप लोगों मुझे दे दीजिए, इससे आप लोगों को एक idea हो जाएगा, कि हमें knowledge है या नहीं है, ठीक है, and अगर आपको नहीं पता इसका answer, मेरे previous lecture में जाएए, sampling वाले lecture में जाएए, इस चीज़ को समझ लीजिए, याद कर लीजिए, and then comment करके मुझे answer दीजिए, मुझे answer चाहिए ही चाहिए, इससे क्या होगा, मैं क्यों बोल रही हूँ कि जाकर कि इसको पढ़िए, क्योंकि paper में जब ये question as it is आएगा ना, तो आप लोग बोलोगे कि yes ma'am, आपने हमें बोला था ये देखने के लिए, तो आपने easily answer दे दिया होगा, ठीक है, next question है, the principles of fundamental research are used in, तो fundamental research का जो basic principle होता है, उसको हम कहां use करते हैं, ये मैं आप लोगों को बता चुकी हूँ, बार-बार, ये question बार-बार आता ही आता है, different ways में आएगा, अभी तक जितने भी हमने MCQ series किये, कोई भी question हमारा repeat नहीं हुआ है, लेकिन आप लोग देखोगे कि जो question repeat as it is नहीं हुआ है, लेकिन statement में थोड़े से differences होते हैं, तो ऐसे ही questions exam में आते हैं, ठीक है, ये थे हमारे आज के most important and most repeated 15 questions, I hope ये concepts आप लोगों को समझ आ गए हैं, तो किसी भी तरह की query के लिए, आप लोग screen पर दिए गए नंबर पर WhatsApp के through contact कर सकते हो, अगर आप लोगों ने अभी तक subscription नहीं ली है, तो सिरफ 599 पे करके आप लोग इसकी subscription ले सकते हो, and अपना dream जो है PhD करने का उसको पूरा कर सकते हो सिरफ 4 तिनों में, so thank you so much for watching this video and I wish you all the very best.